कांग्रेस के अंदर भी कास्टिंग काउच, पार्टी पर नेत्री ने लगाए गंभीर आरोप। क्या प्रियंका गांधी वाड्रा देंगी पीड़िता का साथ? लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा होगा फेल। कांग्रेस नेता और उत्तर प्रदेश महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा हमेशा महिलाओं के हक के लिए बोलती हुई दिखाई देती हैं। उन्होंने नारा भी दिया, लड़की हूं लड़ सकती हूं। ये देखकर देश की महिलाओं और बच्चियों को लगा वाकई में राजनीति में कोई ऐसा नेता आ रहा है जो महिलाओं के लिए कुछ करेगा। ये सिर्फ चुनावी नारा नहीं होगा, लेकिन सच तो यही है कि ये सिर्फ चुनावी नारा है और लड़ाई सिर्फ दूसरी पार्टी से की जाएगी, क्योंकि जब अपनी ही पार्टी में महिला नेता के साथ अन्याय हो तब प्रियंका गांधी चुप हो जाती है। तो साफ है कि वो राजनीति करना चाह रही हैं, महिलाओं के साथ इंसाफ नहीं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कामिनी झा और आप देख रहे हैं News1India. कांग्रेस नेता सिमी रोजबेल को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। पार्टी ने सिमी पर ये एक्शन उनकी कांग्रेस पर लगाए गंभीर आरोप के बाद लिया है। रोजबेल ने आरोप लगाया था कि कांग्रेस में नेतृत्व के करीबी लोगों को ही मौका मिलता है और यहाँ फिल्मी दुनिया जैसा कास्टिंग काउच होता है। कास्टिंग काउच से तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बोल रही हूं। मतलब सिमी रोजबेल ने कांग्रेस के अंदर महिलाओं के साथ शोषण की बात कही है, शारीरिक और मानसिक। काम देने के बदले में महिलाओं के सम्मान के साथ खिलवाड़ की बात। इन्हीं आरोपों के बाद पार्टी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया। गजब यह है कि जब ये सब हुआ तब लगा कि प्रियंका गांधी वाड्रा इस पीड़ित महिला नेता का साथ देंगी, पर नहीं, वो चुप है क्योंकि बात उनकी पार्टी और अपने लोगों की है। रोजबेला ने आरोप लगाया कि कांग्रेस में महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए समझौता करना पड़ता है। एक टीवी चैनल को दिए बयान में उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि कांग्रेस में महिलाओं को पुरुष नेताओं को इम्प्रेस करना पड़ता है, यहाँ टैलेंट की कोई काम नहीं है। आपको बता दें कि रोजबेल केरल की राजनीति का एक जाना माना चेहरा है और ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की भी सदस्य रह चुकी हैं। यही कारण है कि उनके आरोपों को बीजेपी ने हाथों हाथ अपने पास ले लिया और कांग्रेस पर लगातार हमला करना शुरू कर दिया है। वहीं यही कांग्रेस केरल में राज्य सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रही है। कांग्रेस के समर्थक वाली यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट का आरोप है कि वामपंथी सरकार जस्टिस के हेमा समिति की रिपोर्ट के कथित तौर पर नामजद अपराधियों को बचा रही है। विपक्ष राज्य सरकार पर महिलाओं के शोषण और दुरुपयोग को उजागर करने वाली हाल ही में जारी की गई जस्टिस हेमा समिति की रिपोर्ट में पीड़िता के खुलासे की अनदेखी करने का आरोप लगा रही है। विधानसभा में विपक्ष के नेता वी डी सतीशन ने इसके विरोध में प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे हैं और यही पार्टी अपने दल से उस महिला नेता को बाहर निकालकर फेंक देती है क्योंकि वो सच बोल रही है। और इन सब के बीच लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा देने वाली प्रियंका गांधी वाड्रा चुप्पी साधे बैठी है, जैसे उन्हें ये सब ना तो दिखाई देता है और ना ही सुनाई देता है। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।